bihar police के ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में 28 नवंबर 2021 को इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया गया है। चलिए इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं और देख लीजिए इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है। नोटिस डाउनलोड हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती पटना, और यह जो संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस से संबंधित है। 2019 में बिहार पुलिस में 1722 पदों पर ड्राइवर की वैकेंसी आई थी और उसी संबंधित यह नोटिस है। साथ में आप लोगों को चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का रिजल्ट कब दिया जाएगा इसके बारे में भी आगे बताएंगे, रिजल्ट का भी अपडेट देंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा पोस्ट का भी यहाँ पर है 1722 पदों पर विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत 2019 में वैकेंसी दिया गया था और लिखित परीक्षा फरवरी 2021 में लिया गया था। लिखित परीक्षा का रिजल्ट अप्रैल 2021 में जारी किया गया। इसके बाद इसमें जो चरण है अगला फिजिकल का, तो फिजिकल अब कंप्लीट हो गया। फिजिकल कंप्लीट होने के बाद इसमें ड्राइविंग टेस्ट होता है। ड्राइवर पोस्ट में मेरिट जो बनता है ड्राइविंग टेस्ट में मार्क्स के अकॉर्डिंग, इसमें अलग अलग गाड़ी के अकॉर्डिंग मार्क्स मिलता है। जैसे जीप के लिए अलग है, ट्रक के लिए अलग है, तो जिस अकॉर्डिंग आप गाड़ी चलिएगा उस अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा इसमें। तो टोटल यहाँ पर फिजिकल जो शुरू था 15 नवंबर से लेकर के 24 नवंबर के बीच में लिया गया। टोटल इसमें लगभग 8000 कैंडिडेट था, 15 नवंबर से 24 नवंबर के बीच लिया गया है, जिसमें से फिजिकल में जो पास हुआ है पाँच हज़ार तीन सौ इक्कीस, तिरपन से इक्कीस कैंडिडेट फिजिकल में पास हुआ है। जो भी आप कैंडिडेट फिजिकल में पास है सभी का ड्राइविंग टेस्ट होगा। फाइनली मेरिट जो तैयार किया जाएगा ड्राइविंग टेस्ट के मार्क्स के अकॉर्डिंग। अब ड्राइविंग टेस्ट जो शुरू है 8 दिसंबर 2021, यहाँ पर आप देख सकते हैं शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय पटना हाई स्कूल गर्दनीबाग, यहीं पर फिजिकल का भी आयोजन किया जाता है। बिहार पुलिस के अंतर्गत जितने भी पोस्ट है सभी का आयोजन यहीं पर होता है, गर्दनीबाग पटना में। तो यहीं पर ड्राइविंग टेस्ट भी लिया जाएगा और वहाँ पर csbc की ओर से ही सभी गाड़ी उपलब्ध करवाया जाएगा। वहाँ पर आपको सिर्फ ड्राइविंग टेस्ट देना है, जिस अकॉर्डिंग आप गाड़ी चलेगा उस अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेगा। 8 दिसंबर 2021 से ड्राइविंग टेस्ट शुरू है और किस डेट में आपका होगा यह एडमिट कार्ड पर दिया हुआ रहेगा। एडमिट कार्ड आप बिहार पुलिस के टैब पर क्लिक करके csbc का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कीजिएगा। सबसे पहले बिहार पुलिस का टैब ही है और वहीं पर लिंक दे दिया गया, लेकिन एडमिट कार्ड आप 30 नवंबर 2021 से डाउनलोड कर सकते हैं। आज ही 28 नवंबर को लिंक दे दिया गया है। अगर csbc का ऑफिशियल वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो आप csbc का ऑफिस जाकर भी एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। 3 दिसंबर से 4 दिसंबर 2021 के बीच में आप प्राप्त कर सकते हैं। और जितने भी कैंडिडेट फिजिकल पास हुए तिरपन सौ कैंडिडेट, सभी का भी यहाँ पर रोल नंबर दिया हुआ है। अब चलिए नीचे में देख लीजिए निर्देश। यहाँ पर आप देखिएगा छठे नंबर पॉइंट में है, तो ड्राइविंग टेस्ट के लिए आपको जाना है तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। 30 नवंबर से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। 8 दिसंबर से ड्राइविंग टेस्ट शुरू है। तो एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको मूल प्रमाण पत्र भी सभी लेकर जाना। मूल प्रमाण पत्र यानी जो भी डॉक्यूमेंट है 10वीं का 12वीं का लेकर आपको जाना है। साथ में एक आईडी प्रूफ भी, Aadhaar card, voter ID card, driving licence में से कोई। और यह ड्राइवर से संबंधित पोस्ट है इसलिए इसमें ड्राइविंग लाइसेंस भी मांगा जाता है। तो 29 नवंबर 2019 से कम से कम एक साल पुराना आपके पास एक वर्ष पूर्व का यहाँ पर मांगा जा रहा है। तो उनतीस नवंबर 2019 से कम से कम एक वर्ष पूर्व, यानी उनतीस नवंबर 2018 तक अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप मान्य रहिएगा। अगर इसके बाद का बना होगा तो वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर दिया हुआ है कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस है, चाहे टू व्हीलर का हो या फिर फोर व्हीलर का, यहाँ पर मान्य होगा। और साथ में एक कंडीशन और जोड़ दिया गया, कोविड उन्नीस वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र। पहले ये नहीं मांगा जाता था, तो आप अगर टीका ले लिए, अगर फर्स्ट डोज भी लिए हैं तो वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र डाउनलोड करके लेकर जाइएगा। सेकेंड दोनों डोज ले लिए हैं तो अब तो और बेस्ट है। साथ में आपको कोविड उन्नीस वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र भी देना पड़ेगा। और इसके बाद है विज्ञापन में जो भी डिटेल्स है उसी अकॉर्डिंग ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको सभी नियम पालन करना है। विज्ञापन को एक बार आप पढ़ लीजिएगा जीरो पाँच दो हज़ार उन्नीस अच्छे तरीके से, और उसमें सभी डिटेल्स में दिया हुआ है किस अकॉर्डिंग आपको सिलेक्शन होगा, मार्क्स किस अकॉर्डिंग मिलेगा। तो बाकी यहाँ पर आप देख लिए आज ही डेट में यह जारी किया गया अट्ठाईस नवंबर 2021 को। और 2020 में बिहार पुलिस होमगार्ड ड्राइवर के अंठानवे पदों पर वैकेंसी आई थी। अगर इस पोस्ट पर आपका सिलेक्शन हुआ है तो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। इसका भी ड्राइविंग टेस्ट 8 दिसंबर से ही लिया जाएगा। होमगार्ड टैब पर क्लिक कीजिएगा, एडमिट कार्ड का लिंक दे दिया गया। तीस नवंबर से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। फिजिकल टेस्ट का आयोजन पहले ही हो गया था। अंठानवे पोस्ट पर अगर आपका सिलेक्शन हुआ है, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए, देख लीजिए कब आपका ड्राइविंग टेस्ट है, आठ दिसंबर से ही लिया जाएगा। और सत्रह सौ बाईस पद का दोनों का एक ही साथ लिया जा रहा है ड्राइविंग टेस्ट। अब बात करते हैं चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट की। 2020 में बिहार पुलिस कांस्टेबल की चौरासी सौ पंद्रह पदों पर वैकेंसी आई है। लिखित परीक्षा 14 मार्च एवं इक्कीस मार्च को लिया गया है। तो अभी लिखित परीक्षा का रिजल्ट नहीं दिया गया, लिखित परीक्षा का रिजल्ट दिया जाएगा, फिर फिजिकल टेस्ट होगा। इसमें मेरिट बनता है फिजिकल टेस्ट में मार्क्स के अनुसार। तो लिखित परीक्षा का result kab दिया जाएगा? अभी वर्तमान में csbc केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के चेयरमैन है के एस द्विवेदी जी। तो जब ड्राइवर पोस्ट का फिजिकल शुरू हो रहा था, फिजिकल जो शुरू किया गया पंद्रह नवंबर से, उस, उसी दिन जी न्यूज़ की ओर से इंटरव्यू लिया गया था और पूछा गया था कि सर चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का result कब दे रहे हैं। तो csbc के चेयरमैन का यही कहना था कि अभी ड्राइवर का पोस्ट की प्रक्रिया चल रही है, जैसे ही कंप्लीट होगा इसके तुरंत बाद चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का जो भी प्रक्रिया है, जैसे फिजिकल टेस्ट है, रिजल्ट है, इसको देंगे और प्रक्रिया शुरू करेंगे। और ये भी कहा गया था कि अगले एक महीने में चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का रिजल्ट देंगे। तो पंद्रह नवंबर का इंटरव्यू था, यानी अब रिजल्ट जो दिया जाएगा नवंबर महीने में नहीं आ रहा है। और इससे रिलेटेड आप लोगों को इंटरव्यू का वीडियो भी दिखाए थे एक सप्ताह पहले ही। रिजल्ट जो दिया जाएगा पंद्रह दिसंबर से लेकर के बीस दिसंबर के बीच में। अब आप लोगों को बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, जनवरी तक नहीं जाएगा, पंद्रह से बीस तारीख तक दिसंबर में रिजल्ट दे दिया जाएगा। और अगले महीने यानी जनवरी 2022 से फिजिकल का आयोजन होगा। फिजिकल लगभग डेढ़ महीने चलेगा और इसके दो महीने बाद फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा, यानी अगले साल मई जून तक पूरी प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगा। और नई वैकेंसी आप लोगों को अगर रिजल्ट 15 से 20 तारीख तक दिया जाता है तो जनवरी में नई वैकेंसी भी दे दी जाएगी लगभग दस हज़ार पदों पर। तो ये भी सब कुछ पहले से ही क्लियर है, जैसे ही रिजल्ट आएगा तुरंत नई वैकेंसी भी दी जाएगी।
यहाँ से आप लोगों को यह भी क्लियर हो गया चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का रिजल्ट कब दिया जाएगा और साथ में सत्रह सौ बाईस पदों का ड्राइविंग टेस्ट शुरू है। अगर आपका सिलेक्शन अंठानवे पद के लिए हुआ है, 2020 में वैकेंसी आई थी बिहार होमगार्ड में ड्राइवर की, तो इसका भी ड्राइविंग टेस्ट का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया, डाउनलोड कर लीजिए। csbc को ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, होमगार्ड टैब पर क्लिक करके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।